गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम पढ़ेंगे शुल्क मुक्ति प्राप्त करने हेतु आवेदन पत्र प्राचार्य जी को। इसके पहले आपने दो आवेदन पत्र पढ़े हैं, छुट्टी के लिए आवेदन पत्र जो कि बेसिक होता है, उसको पढ़ना और समझना ज़रूरी होता है। उसके बाद सारे आवेदन पत्र जो है, इनका पैटर्न लिखने का जो होता है वो सेम होता है तो उससे आपको आसानी से बाकी आवेदन पत्र लिखते भी बनेंगे, है ना? तो आज का जो हमारा विषय है, जो आवेदन पत्र हम आज सीखने वाले हैं, लिखने वाले हैं, वो है शुल्क मुक्ति प्राप्त करने हेतु आवेदन पत्र। किसको लिखना है? प्राचार्य जी को। अब सबसे पहले सबसे पहले, ठीक है, आप ये बता दें हम आपको कि शुल्क मुक्ति मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है फ़ी कंसेशन, यानी जब आपको अपनी फ़ीस कम करवानी है या फ़ीस माफ़ करवानी है, आपकी जो आर्थिक स्थिति है वो ठीक नहीं है, तो उस समय ये आवेदन पत्र लिखा जाता है। अब एग्ज़ाम में क्या कैसे आएगा? तो एग्ज़ाम में सिर्फ एक प्रश्न आएगा पाँच या छः नंबर का कि शुल्क मुक्ति प्राप्त करने हेतु आवेदन पत्र प्राचार्य महोदय को लिखो। ठीक है, तो आपका शुल्क मुक्ति, आपका जो विषय है वो भी आ गया, किसको लिखना है प्राचार्य जी को वो भी आ गया। यदि ऐसी कोई कंडीशन आती है, ऐसा दिया रहता है कि आप स्कूल का नाम, आपके स्कूल का नाम परिवर्तित कर दिया, आपका नाम परिवर्तित कर दिया, तो उस समय हम याद रखेंगे कि हमें जो उस प्रश्न में स्कूल का नाम दिया गया होगा या आपका नाम दिया गया होगा, हमें वही नाम लिखना है। ठीक है, लेकिन अभी हम स्कूल के लिए लिख रहे हैं, अपने एपीएन स्कूल के लिए लिख रहे हैं, तो हम स्कूल का नाम ही लेकर चलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं लिखा हुआ है सेवा में, सेवा में श्रीमान प्राचार्य जी, एपी नर्मदा उच्चतर माध्यमिक शाला जबलपुर मध्य प्रदेश। अब आपको हमने पहले भी बताया था कि आपको यहाँ पर उच्चतर माध्यमिक शाला ही लिखना है, हाई सेकेंडरी स्कूल शब्द का इस्तेमाल नहीं करना है। क्यों? क्योंकि आप आवेदन पत्र हिंदी में लिख रहे हैं। ठीक है, फिर हमने उसका पता लिखा यहाँ पर स्कूल का कि आप कहाँ पर, आपका स्कूल है तो स्कूल सदर में है, सदर कहाँ पर है, जबलपुर में है, जबलपुर कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। ठीक है, फिर विषय, विषय आपका दिया गया होता है प्रश्न में, तो विषय है आपका शुल्क मुक्ति प्राप्त करने हेतु आवेदन पत्र। अब प्राचार्य जी को यहाँ नहीं लिखेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ तो हम प्राचार्य जी पहले से लिख चुके हैं, तो विषय में सिर्फ क्या आएगा, शुल्क मुक्ति प्राप्त करने हेतु आवेदन। अब महोदय जी, सविनय नम्र निवेदन है कि मेरा नाम, हमेशा की तरह आपको यहाँ पर अपना परिचय देना है, आपको अपना नाम सरनेम के साथ लिखना है और आपको अपनी क्लास अपने सब्जेक्ट के साथ लिखना है। ठीक है, यहाँ पर सविनय नम्र निवेदन है कि मेरा नाम, आपने अपना नाम लिखा, मैं आपके विद्यालय में कक्षा का छात्र हूँ, अपनी यहाँ कक्षा लिखी, आप नाइन्थ के हैं, टेंथ के हैं, इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं, ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, तो आपको अपना नाम, अपनी कक्षा और आपका विषय लिखना है। मेरे पिताजी मजदूरी करते हैं। अब आपको ये आवेदन पत्र, जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया शुरुआत में, कि आपको यहाँ पर फी कंसेशन कराना है, मतलब आपको अपनी फीस कम करवानी है, तो आपको उन्हीं शब्दों का प्रयोग करना होगा। जैसे मेरे पिताजी मजदूरी करते हैं, या हम लिख सकते हैं चतुर्थ वर्ग चतुर्थ वर्ग के कर्मचारी हैं या किसान हैं, है ना? तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर? हमने जो लिखा है कि मेरे पिताजी मजदूरी करते हैं, उनकी मासिक आय जो है वो तीन हज़ार रुपये मात्र है, जिससे घर का खर्च भी बड़ी मुश्किल से चलता है। हम चार भाई बहन हैं, सभी पढ़ते हैं, मुझे पढ़ना अच्छा लगता है। मुझे पढ़ना अच्छा लगता है। मैं पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहता हूँ मतलब मुझे पढ़ना अच्छा लगता है, मैं पढ़ना चाहता हूँ, आगे बढ़ना चाहता हूँ, है ना? तो आप यहाँ पर लिखेंगे कि मुझे पढ़ना अच्छा लगता है, मैं पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहता हूँ, जिससे, है ना? जिसमें आप मेरी सहायता कर सकते हैं। आप सहायता कैसे करेंगे यहाँ पर? कि वो आपकी फ़ीस जो है वो कम कर देंगे, जिसमें आप मेरी सहायता कर सकते हैं। अतः आपसे विनम्र अनुरोध है कि आप मुझे शुल्क मुक्ति प्रदान कीजिए ताकि मैं बिना रुकावट पढ़ाई कर सकूँ। धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी छात्र, नाम और कक्षा। क्लियर हुआ? तो जो तीन दिन की छुट्टी वाला आपने आवेदन पत्र लिखा था, पैटर्न आप देख रहे हैं सेम लिखा है। यहाँ पे सिर्फ़ जो बदलेगा वो ये भाग बदलेगा, नहीं तो आपका सेवा में प्राचार्य जी, एपी नर्मदा, आपके स्कूल का नाम, स्कूल का पता, विषय, महोदय जी, धन्यवाद, आपका आज्ञाकारी छात्र छात्रा, दिनांक, सब कुछ जो होगा वो क्या होगा, एक सा होगा। ठीक, बस आपको ये समझना है कि आपका विषय क्या है, विषय के अनुसार मतलब आपका जो प्रश्न दिया गया है वो प्रश्न क्या है, उस प्रश्न के अनुसार बाकी का निबंध सॉरी बाकी का जो आवेदन पत्र है वो आपको कंप्लीट करना है। क्लियर, समझ में आया? तो आज आपने समझा शुल्क मुक्ति प्राप्त करने हेतु आवेदन पत्र किसको लिखा हमने, प्राचार्य महोदय जी को लिखा है। अब आप इसे अपनी कॉपी में नोट कीजिए और याद कीजिए। ठीक है, लिखने का तरीका तीन दिन की छुट्टी जो आपने इसके पहले किया था वैसा ही है, कोई भी परिवर्तन नहीं आता है। और जो विषय था वो क्या था, शुल्क मुक्ति यानी फी कंसेशन करने के लिए। इसे याद कीजिए और कॉपी में सुंदर हैंड राइटिंग के साथ नोट कीजिए।